मोहबत जिंदगी है इस नौवल को तहरीर किया है राशिदा रिफत ने इस नौवल को तहरीर किया है अम्मा एनी आपा के सुसर की आयादत को गई थी उन्होंने हारिस को फोन करके घर जल्द आने की ताकीत की उसने जल्द अस जल्द आफिस के काम निम्टाई थे फिर बॉस से चुट्टी लेकर घर की रा ली हानिया किचन में मसरूफ थी हस्ब तवक्को वो हारिस को देख कर हैरान हुई आज आप इतनी जल्दी आगए खरियत तो है उसने इस तफसार किया अम्मा ने फोन करके कहा था मेरी बहू घर पर अकेली बोर हो रही है फोरण उसके पास पहुचो मैंने हुक्म की फोरी तामील की और दोड़ा चला आया हारिस ने शगुफ्तगी से मुस्कुराते हुए जवाब दिया हानिया भी मुस्कुरा दी थी लेकिन उसकी आखों ने उस मुस्कुराहट का साथ ना दिया था हारिस को आज भी वो बहुत बुझी बुझी और पसे मरदा लगी थी तुम जल्दी जल्दी अपने किचन के काम समेटो और बैडरूम में आओ मैं तुम्हारा इंतिजार कर रहा हूँ हारिस उसे नर्मी से मुखातिब करता किचन से चला गया पंदरा बीस मिनट बाद वो चाय का कब लिए बैडरूम में आई थी ये लीजिए चाय विसकिट खतम हो गए आज खाली चाय पर गुझारा करना पड़ेगा वो चाय का कब साइट टेबल पर रख कर फिर जाने के लिए मुड़ी थी तुम कहां जा रही हो यहां आओ बैठो मेरे पास हारिस ने उसे पुकारा था सिंग बरतनों से भरा पड़ा है हारिस बरतन धोने जा रही हूँ आपको कुछ और चाहिए तो बताएं निम को ला दूँ उसने उजलत भरे अंदाज में पूछा था मुझे तुम्हारा कुछ वक्त चाहिए इनायत कर दोगी हारिस इस बार कद्रे खफा हुआ था हानिया उसके अंदाज पर हैरान तो हुई थी मगर खामोशी से बैट के सिरे पर टिक गई हारिस चंद लमों तक उसे खामोशी से देखता रहा तुम जानती हो मुझसे शादी करने का तुम्हें सबसे बड़ा नुकसान क्या हुआ है कुछ लमों की खामोशी के बाद हारिस ने इस तफसार किया था वो तो पहले ही उसके अंदाज पर हैरान हो रही थी ये बात सुनकर मजीद हैरान हो गई आप क्या कहना चा रहे हैं हारिस उसने हैरान निगाहे हारिस पर गार कर पूछा था शादी से पहले तुम अपना हर दुक सुक यहां अम्मा से आकर कह दिया करती थी शादी के नतीजे में भानजी खाला का रिष्टा खतम हो गया और सास बहू का रिष्टा इस तवार हो गया और ये इस शादी का सबसे बड़ा नुकसान है हारिस ने गहरी सास अंदर खेशते हुए उसे मुखातिब किया था आप ही कहना चा रहे हैं कि मैं खाला की भानजी नहीं रही बलके बहू बन गई नहीं नहीं हर्गिस नहीं मैं तुम्हें बिलकुल दोश नहीं दे रहा मेरा कहने का मकसर सिर्फ ये है कि तुम्हें ऐसा लगने लगा है कि अम्मा अब तुम्हारी खाला नहीं बलके सिर्फ एक सास बन कर रह गई है हारिस ने वजाहत दी पता नहीं आप क्या कहना चा रहे हैं हानिया ने बेचारगी से उसे देखा उसकी आँखें डबडबा गई थी आज इन आशों को बहने से मत रोको हानिया अपने जी का सारा बोज मेरे सामने हलका कर लो बिना जिचके तुम अपनी हर फीलिंग मुझसे शेर कर सकती हो बिलीव मी मैं अम्मा को कुछ नहीं बताऊंगा बात के आखर में वो मुस्कुराया था खाला का यहां क्या जिकर हानिया के आसों में रवानी आ गई थी खाला का जिकर किये बिना जी का बोज कैसे हलका होगा डेयर वाइफ हारिस उठकर ड्रेसिंग टेबल तक गया था टिशू का डबा उठाकर हानिया के पास रखा और फिर उसके बिलकुल बराबर में बैट गया मैं मानता हूँ हानिया अम्मा तुम्हारे साथ अकसर ज्याती कर जाती है तुम घर के कामों में अभी पूरी तरह director नहीं हुई आहिस्ता आहिस्ता तुम सब कामों में बाहर हो जाओगी लेकिन अम्मा फिलहाल तुम्हारी मामोली सी खुल्टी भी नजर अंदास करने पर तयार नहीं होती तुम यकीनन उनके इस रवये पर डिसहार्ट हो जाती हो मैं बहुत बार अम्मा को समझा चुका हूँ लेकिन अम्मा तुम्हें बहुत समझती तो कुछ रियायत देती ना वो तो रोजे अवल से तुम्हें बेटी समझती है वो बेटी जिसकी अपनी मा उसके बच्पन में अल्ला को प्यारी हो गई और अब उसे तरीका सरीका सिखाने की सारी जिम्मेदारी उनके कांधों पर आइध हो गई यकीन करो हानिया अम्मा तुमसे बेतहाशा महबत करती है वो तुम्हारी पीट पीछे तुम्हारी बहुत तारीफे भी करती है वो कहती है कि तुम्हारे आने से घर में वो बात करते करते रुका था यकदम खयाल आया था कि ये वक्त अम्मा की सफाईयां पेश करने का नहीं है इन बातों के बात तो शायद हानिया शर्मिंदी की के मारे अम्मा के खिलाफ एक लवब भी ना बोल सकती जबके हारिस चाहता था कि वो अपने दिल में जमा चोटी से चोटी शिकायत हर तरह की शिक्वे का खुल कर इजहार करते ये समझाने का नहीं सुनने का मौका था वाहित तरीका जिससे हानिया की जी का बोज हलका हो सकता था तुम्हें पता है एनी आपा और अफशा आपा जब भी मैं के आती हैं अम्मा के सामने अपने सुस्राल वालों की धेरो धेर बुराईया करके अपने जी का बोज हलका करके वापिस अपने घर की राह लेती हैं चोटे बड़े मसले हर घर में होते हैं हानिया बत किस्मती से तुम्हारे मैके में कोई ऐसा शक्स नहीं जिसके सामने तुम अपने जी का बोज हलका कर सको छोटी छोटी बाते जमा होकर तुम्हारे अंदर की घुटन को बहुत बढ़ा देंगी मैं चाता हूँ तुम मुझे पर मुकम्मल एत्बार करो भूल जाओ मैं अम्मा का बेटा हूँ अम्मा से या एनियापा वगरे से जो भी शिकायत हो तुम बिला जिजक मुझे से हर तरहा की बात कर सकती हो हाँ आइंदा मैं तुम्हारी आँखों में गुलाबी डोरे ना देखूं जाने छुप छुप कर कहां रोती हो और कितना रोती हो आइंदा सिर्फ मेरे कंधे पर सर रखकर आसू बहाने है आई समझ में बात हारिस ने उसकी थोड़ी पकर कर उपर की हानिया का चहरा आसूं से तर हो रहा था हारिस ने बहुत प्यार से उसके आसू पहुचे थे खाला जान से मुझे हर्गिस कोई शिकायत नहीं मैं उन्हें खाला कहकर मुखाति तो करती हूँ लेकिन मैं उन्हें अपनी माही समझती हूँ पता नहीं आप इतनी देर से मुझे क्या समझा रही है मेरे पले एक लफ नहीं पड़ा अगर मैं छुप छुप कर रोती हूँ तो उसकी वज़ा खाला जान नहीं आप हैं हारस सिर्फ और सिर्फ आप वो फिर बुरी तरह रो पड़ी थी मैं हारस को तो जैसे करंड सा लगा था उसने बे यकीने से जौजा महतर्मा को देखा जब मुझे पसंद नहीं करते थे तो खाला जान के दबाओं में आकर शादी की हामी क्यूं भरी क्यूं जोड़ा एक अंचाहा रिष्टा वो रोते रोते पूछ रही थी तुम से किसने कहा ये सब हारस सट पढ़ा गया था मैंने खुद सुनी थी उस रोज आप लोगों की बातें एनी आपा कह रही थी कि आपने महस खाला जान की नराजी के खौफ से ये रिष्टा जोड़ा था खाला जान और एनी आपा खुश हो रहे थे कि उनका इंतखाब दुरुस साबित हुआ और आप मेरे संग खुश है जबके मैं तो उस दिन से शौक की हालत में हूँ मेरे तो वहमो गुमान में भी ना था कि आप किसी दबाव में आकर मुझसे शादी पर राजी हुए है हाला कि मुझे ये बात बहुत पहले समझ लेनी चाहिए थी आप पहले दिन से मेरे साथ दोस्ताना तालुक इस्तवार करने की कोशिश करते रहे दोस्ती दोस्ती का राग अलाबते रहे और मैं आपकी महबत वारस्तगी और इलतिफात को तरस्ती रही मैं आपकी बीवी थी हारस और आप मुझे किसी ना समझ और कम अकल दोस्त की तरहा क्रीट करते रहे मैं खुद को मुतमाइन करने के लिए लाग तज्विहात दी लेकिन फिर मेरी सारी खुश्वेमियों का खात्मा हो गया मैंने आप लोगों की बातें सुन ली मैं जबरदस्ती आपकी जिन्दगी में शामल की गई ये इनकिशाफ मुझे किस अजियत में मुब्तला कर गया आप इसका अंदाजा ही नहीं लगा सकते मेरी निगाहों में मेरी जाद दो कोड़ी की होकर रह गई इससे अच्छा था कि मेरे भाई मेरी शादी शहजाद के साथ इससे आगे एक लफ नहीं हारिस ने बे तहाशा खवा होते हुए उसकी बात काटी वो चुप तो हो गई मगर आसू अब भी मुसलसल उसके गाल भिगो रहे थे हारिस ने गहरा सांस अंदर खेचा था सुड़त हाल उसकी तवक्को के बिलकुल बरक्स निकली थी तुम जिस बेयकीनी की कैफियते हो पता नहीं मेरी वजाहत को कुबूल करोगी भी या नहीं लेकिन अब तुम्हें चुप होकर मेरी बात सुनना होगी फरगौड से एक आसू बहाना बंद करो ये आसू मेरे दिल पर गिर रहे हैं हारस ने बेचारगी से उसे मुखातिब किया था हाँ ये सच है कि जब अम्मा ने पहली बार मेरे सामने तुम्हारा नाम लिया था तो मैंने फौरान ही इंकार कर दिया था जानती हो क्यूं हारस ने बूचा हानिया ने आसूं से लबरेज आँखों से हारस को देखा था मगर हारस के सवाल का कोई जवाब ना दिया था मेरे इंकार की वज़ा तुम्हारे यही आसू थे मिसिस ठंडी सांस भरते हुए हारस ने टिशू के डबे से टिशू निकाल कर हानिया को थमाई थे पिछले कई बरसों से मैं तुम्हारे एक ही रूप से वाकिफ था और वो रूप यही रोने धोने वाला था एक रोती बसोरती लड़की से शादी का मेरा कतन कोई इरादा ना था तो किसी ने गन पॉइंट पर तो मजबूर नहीं किया था आपको ना करते मुझसे शादी इस बार हानिया तिनक कर बोली थी हारिस ने बहुत मुश्किल से अपनी मुस्कुराहट जब्त की मुझे कोई गन पॉइंट पर मजबूर कर भी नहीं सकता मिसिस मैं जरा वकरी टाइप बंदा हूँ हारिस ने उसे बावर करवाया था हानिया बस उसे खवगी से देखती रह गई जिस तरह तुमने हमारी बाते सुनकर ये खड़ाक पहलाया उस तरह एक दिन मैंने भी इत्वाक से तुम्हारी और अमा की बाते सुन ली थी वही दिन था जब तुम अमा को शहजाद के रिश्टे के मतालिक बता रही थी उस रोज तुम्हारे आंसु मेरी गहरत पर ताजियाना बन कर लगी मेरा बस ना चल रहा था कि मैं शहजाद को शूट कर दूँ अमा भी तुम्हारी वज़ा से बहुत अपसेट थी लेकिन मेरे एक बार के इनकार के बाद अमा ने दोबारा मेरे सामने तुम्हारा नाम तक न लिया था जो काम मुझसे कोई जोर जबरदस्ती से ना करवा सका वो बस खुद बखुद ही हो गया तुम इसे हमदर्दी का नाम दे लो या फर्मा बर्दारी का बहराल मैंने अमा को तुम्हारे लिए हाँ कह दी थी मानते हैं ना आप कि ये सिर्फ हमदर्दी प्लस फर्मा बर्दारी थी मजबूरी का ना सही मगर ये हमदर्दी का बंधन है ना हानिया की हिच्कियां फिर शुरू हो गई थी हान निका से पहले तक यही सूरतिहाल थी हारिस ने फराख दिली से तसलीम किया अब ये मत कह दीजिएगा के निका के बाद आपको मुझसे महबत भी हो गई है वो रोते रोते बोल उठी थी हारिस लब भीच कर उसे खवगी से तकता रहा अब क्यूं खामोश हो गए बोलते क्यूं नहीं हानिया ने रंदी हुई आवाज में उसे मुखातिब किया क्या कहूं जो कहने लगा था उससे तुमने मना कर दिया मुझे बहलाए मत हारिस इतनी बेवकूफ और कमकल नहीं हुँ मैं वो चड़कर बोली थी बेवकूफ तो मैं हूँ शादी के बाद से अब तक इसी कोशिश में लगा रहा कि हमारे दर्मियान एक दोस्ताना सा तालुक अस्तवार हो जाए तुम मुझे पर एतमाद करो मुझे से तुम्हारी जिज़क खतम हो जाए अपने दिल की हर बात तुम सिर्फ मेरे साथ शेयर करो मैं सोचता था तुम्हारी जिन्दगी में पुर्खलूस रिष्टों की कमी रही है अपने शोहर को तुम अपना सबसे पुर्खलूस दोस्त मान लो इस कोशिश का नतीज़ा ये निकला कि मैं तुम से ढंग से इजहारे महबत भी ना कर सका और इजहारे महबत करता भी तो कैसे महबत अचानक कैसे पैदा हो गई लेकिन मैं अपनी महबत और वारफ्तगी जाहर करने के बजाए पहले अंडरस्टेंडिक डेवलप करने की कोशिश में लगा रहा बताओ जरा इस रूए जमीन पर मुझसे बड़ा घामड और कौन होगा और जिसके लिए ये सब कुछ किया आज उसी की अदालत में पेशी भुगतना पड़ गई उस मौज़िश शक्सियत से मेरी इलतमास है कि शक्की एनक उतार कर सिर्फ एक बार मेरी आँखों में छाक ले अगर उसे वाकई इन आँखों में महबत का ठाटे मारता समंदर नजर नहीं आ रहा हो तो मैं अभी इसी वक्त उसे अच्छे से आई स्पेशलिस्ट के पास ले जाने लगा हूँ आप वाकई मुझसे महबत करते हैं हारस किस बेयकीन लहजे में वो इस तफसार कर रही थी हारस को उस पर तूट कर प्यार आया था कौन सी जबान में कहूं कि तुम्हें यकीन आएगा उसने मुस्कुरा कर पूछा हानिया ने जरा नजर उठा कर उसकी सम्द देखा था हाँ बताओ नजर आकई मुहबबत या वाकई चलें किसी आई क्लैनिक पर हारस ने धीरे से मुस्कुराते हुए पूछा था अगर ये इजहार पहले कर देते तो मैं क्यों इतने दिन परेशान रहती हानिया को मुहबबत पर यकीन आया सो आया साथ ही फिर से रोना भी आ गया जरा सी तारीफ पर तो तुम बेर बहूटी बन जाती थी रोमान जारने लगता तो जाने क्या हाल होता तुम्हारा हारस उसे शादी के इप्तदाए दिन याद दिला रहा था तो नई नवेली दुनहनों को शरम तो आही जाती है इसका ये मतलब थोड़ी है कि शोहर ढंक से इजहारे महबत भी ना कर पाए हारस इस शिक्वे पर भरपूर अंदाज में मुस्कुराया था मेरी दुलहन अब भी नई नवेली ही है वो मुतमईन रहे अब उसका शोहर उससे महबत भी करेगा और इजहारे महबत भी कहो तो एक घजल सुना कर इजहारे महबत की शुरुआत करूँ वो शरीर हुआ था बस करें अब हानिया के होटो पर शरमगीन सी मुस्कुराहट पहल गई थी शुरू किया नहीं और अभी से बस कर दूँ फिर मेरे खिलाफ एक और चार शीट तयार हो जाएगी वो हसा था हानिया भी जहेंब कर हस पड़ी चलो शुकर है आज हम दोनों की गलत फहमियों का खात्मा हुआ तुम मुझसे बदगुमान थी और मैं सोचे बैठा था कि शायद तुम अम्मा की बातों पर डिस्टरब रहती हो मैं सोचता था जैसे तुम अपने घरवालों की छोटी छोटी बातों पर दिल गिरस्ता हो जाती हो अम्मा की बाते भी तुम्हें वैसे ही परिशान करती हैं आप मुझे बहुत इम्मेचोर समझते थे हारस मुझे अपने घरवालों की जिन छोटी छोटी बातों पर रोना आता था वो बेशक आप के लिए मामूली हो लेकिन मुझे उनके जिन रोयों को मसलसल भुगतना पढ़ रहा था वो सहना किसी भी नॉर्मल इनसान के लिए आसान नहीं था मेरी भाबियां मुझे सिर्फ एक बोच तसवर करती थी उनके सरदो सपार्ट रोयों को सहते सहते जब मैं ठकने लगती तो यहां खाला के पास आकर अपने जी का बोच हलका कर लेती माबाप के बाद मेरा घर मेरे लिए सिर्फ एक सराय बन चुका था अपने ही घर में अजनबियों और महमानों की तरहा रहना कितना तकलीफ दे अमर है इसका अंदाजा कोई और शक्स लगा ही नहीं सकता हानिया थके थके लहजे में बोली थी चलो अपने तकलीफ दे माजी को भूल चाओ अल्ला ने मुझसा महबत करने वाला शोहर अता करके क्या तुम्हारी सारी महरूमियों का अजाला नहीं कर दिया आप से शादी के बाद मुझे मा जैसी खाला की शवकत भरी च्छाओं हमेशा के लिए मुयस्सर आ गई मेरी असल खुश नसीबी ये है जनाब हानिया ने इस बार मुस्कुरा कर जताया था तो जब मा जैसी खाला तुम्हारे किसी काम में माओ के अंदाज में नुक्स निकालती थी तो तुम्हारे चहरे पर बारा क्यों बज़ने लगते थे हारिस को बरवक्त याद आया तो पूछ बैठा था सिर्फ और सिर्फ आपकी वज़ा से खाला जब भी मुझे कुछ समझाने लगती आप मुझे ऐसे टिक-टिकी बांद कर घूरने लगते कि खफ़त के मारे मेरा बुरा हाल हो जाता मैं सोचती थी कि आप अपने दिल में मुझे फूर समझ रहे होंगे बस मुझे इसी लिए रोना आने लगता था लो जी यानि कि ये कुसूर भी मेरे ही खाते में दर्श था सदमे और अफसोस से हारस का बुरा हाल होने लगा गलत फहमी थी हारस अब तो खत्म हो गई ना हानिया ने उसे तसली दी हारस उसे मस्नुई खवगी से घूरने लगा था अच्छा वैसे नराज होकर तो मत घूरे प्रामस आइंदा आपके खिलाफ कोई खलत फहमी दिल में नहीं पालूँगी जो भी बात होगी सबसे पहले आप से शेयर करूँगी आखर आप मेरे बहतरीन दोस भी तो है हानिया ने उसे मुस्कुरा कर मुकातिब किया था हर्गिस नहीं दोस्ती वाली पेशकश महदूद मुद्द के लिए थी अब मैं तुम्हारा शोहर हूँ पहले तुमने मेरा दोस्ताना रूप देखा था अब मेरी महबबतों की शिदते भी देखनी पड़ेंगी और अगर तुमने मैं सब कुछ देख लूँगी हारस पहले जरा किचन देख लूँ बगएर दुले बरतनों का अमबार जमा है और शाम के खाने के लिए भी कुछ बनाना है हानिया बौकला कर उट खड़ी हुई थी हारस ने उसका हाथ पकड़ कर दुबारा अपने पास बिठाया था तुम्हारा ये शर्माना बौकलाया सा रूप मेरे होश उड़ा देता है जाने मन पता नहीं चन्द ही दिनों में कैसा जादू कर दिया मुझ पर हर वक्त हर घड़ी सिर्फ तुम्हारे खयालों में ही खोया रहता हूँ हारस के मखमूर लहजे में की जाने वाली सरगोशी उसकी वारफ्तगी हानिया अपने दिल की धड़कन को समालने में नाकाम हुए जा रही थी मुझे आपकी महबत की सदाकत पर दिल से यकीन आ गया है हारस लेकिन दोस्ती वाली पेशकश की मुदत थोड़े अरसे के लिए और बढ़ा दें पलीज वो दीरे से गोया हुई थी उसकी पलकों की लर्जश और गालों पर बिखरती लाली उसकी दिली कैफित का पता दे रही थी हारस महजूज अंदाज में मुस्कुराया था सिर्फ एक डायलॉग सुनकर ये हालत हुई है ये तो इज़ार महबत की इब्तदा है बीवी उसने उसे शरीर अंदाज में छेडा आज के लिए ये ही बहुत है बस मैं अब खाना बनाने जा रही हूँ वो यकलक अपना हाथ उसके हाथ से छुडाती तेजी से कमरे से बाहर निकली थी हारिस के लव उपर दिलकश मस्कुराहट बिखर गई थी मा की फर्मा बर्दारी का क्या खुबसूरत और हसीन इनाम मिला था उसे उसका रुआ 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 अपने रब का शुकर गुजार था बहुत मुतमईन अंदाज में वो बैट पर नीम दराज हो गया अब वो आँखे मुंदे दिल ही दिल में रुमांटिक सी गजल याद करने की कोशिश कर रहा था जो आज चब उसे अपनी बीवी को सुना कर बकाइदा और भरपूर इजहार महुबत करना था क्योंकि हानिया का शिक्वा बजा था इजहार के बिना महबत अधूरी थी अब उसे महबत भी करनी थी और साथ ही उसका भरपूर तरीके से इजहार भी साथ ही ये एतराव भी के महबत के बिना उसकी जिन्दगी अधूरी थी बिलकुल अधूरी क्योंकि मुहबत ही तो जिन्दगी है